ब्रिशव रासी वालों का आज का रासी फल याने की साथ जनबडी 2020 का रासी फल तो नमशकार मित्रों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है ब्रिश ऐस्पेशल में तो आईए आज का वेडियो सुरू करते हैं और जानते हैं पूरे बिस्तार से आपके आज के दिन के बारे तो सबसे पहले हम आज के पंचांगों देख लेते हैं लेकिन इस वीडियो को आप एसकिप कहीं भी न करें क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपके लिए आज की दिन का उपाई भी है जिस उपाई को फॉलो करके अपने आज के दिन को आप बेहतर बना सकते हैं तो अब हम पंचांग देख लेते हैं आज तिथी है द्वादसी नकछत्र है कृतिका पक्ष है सुकल पक्ष और दिन है मंगलवार आज की दिन सुर्य उद्य हो रहा है 7.15 में और सुर्यास्थ है 5.49 में चंद्रोद्य है 2.43 में और चंद्रास्थ है अगले दिन 4.37 मिनट एम में रितू है सिसिर और आज का दिन काल है दस घंटे 24 मिनट 49 सेकेंड का महिना है पौस और आज के दिन आपके लिए शुभ समय है बारह बज के 6 मिनट से बारह 48 के बीच में और अशुभकाल है सुभा के 9 बज के 20 मिनट से 10 बज के 1 मिनट तक और रहुकाल सुरू होता है दोपहर के 3 बज के 3 मिनट से 4 बज के 21 मिनट तक और फिर दिसासूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग अब हम जानते हैं आपके आज के दिन के बारे में दोस्तों आज के दिन ग्रह नक्षत्र की चाल आपके पक्ष में नहीं रहने वाली है ग्रह आपके आपका सपोर्ट नहीं करने वाले है आज के दिन हो सकता है कि जिस अहम प्रोजेक्ट पर आप लंबे समय से काम करते हो जो प्रोजेक्ट आपका शपना हो जिस प्रोजेक्ट के माध्यम से आपके पास धन काफी ज्यादा आ रहा हो उस प्रोजेक्ट पर आज कुछ अरंगा आएगा और हो सकता है उस अर्चन के ब लाइफ में आज न घटे ऐसी घटना आपके लाइफ में आज के दिन नहीं हो तो आज अपने हरे काम काज को आप पूरे ध्यान से पूरा करें, काम काज में लापडबाही कहीं भी ना करें। पैसा आज कही भी आप खर्च ना करें दोस्तों आगे हम और बात करेंगे लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से इसे आप लाइक कर दे साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर दे घंटे को ओल पे और कर दे औ और वीडियो को पूरा देखने के बाद आप हर जगा फैला दे सेयर कर दें ताकि आपके शाथ साथ मांकी लोग भी इस वीडियो का फाइदा उठा सकें अब है आपका पाड़िबारिक जीवन जो कि आज के दिन आपके लिए सही रहेगा बेहतर रहेगा आपके बुरे बक अपने गार के बच्चों के लिए आज आप कुछ योजना बनाएंगे जो उनके लिए फाइद मंद सिद्ध हो सकता है इसके बाद है आपका प्डेम शम्बंध तो मित्रो हो सकता है आज के दिन अपने प्डेमी या आपके प्रेमिका से आपको कुछ बाते डांट के तो स्वास्त के लिहाद से भी दिन आपका ज्यादा अच्छा नहीं है इसलिए आज के दिन आप नसा पान न करें और मांसा हार आप आज न करें आज के दिन आप शाकाहारी बने रहें और ऐसे बस्तूओं का सिबर न करें जिन बस्तूओं से आपके स्वास्त को खत्रा हो तो प्रयोग करें एकदम ओरिजिनल हनी का प्रयोग करें दिन आपका बेहतर हो जाएगा और बाधाएं आपको आज के दिन कहीं भी नहीं आएगी तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद जय हिंद जय भारत जय सी आराम